संविधान दिवस के अवसर पर शुक्रवार को डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर पंचशील उत्सव मंडल त्रिशरण चौक की ओर से कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान पूर्व राज्य मंत्री सुलेखा कुंभारे और बरियम के nagpur जिलाध्यक्ष संदीप कांबले मौजूद थे।
हर भारतीय नागरिक के लिए हर साल 26 नवंबर का दिन बेहद खास होता है। दरअसल यही वह दिन है जब देश की संविधान सभा ने मौजूदा संविधान को विधिवत रूप से अपनाया था। यह संविधान ही है जो हमें एक आज़ाद देश का आज़ाद नागरिक की भावना का एहसास कराता है, जहां संविधान के दिए मौलिक अधिकार हमारी ढाल बनकर हमें हमारा हक दिलाते हैं, वहीं इसमें दिए मौलिक कर्तव्य में हमें हमारी जिम्मेदारियां भी याद दिलाते हैं। हर वर्ष 26 नवंबर का दिन देश में संविधान दिवस के तौर पर मनाया जाता है। 26 नवंबर को राष्ट्रीय कानून दिवस के रूप में भी जाना जाता है। इसी के तहत शुक्रवार को शहर में अलग अलग जगह विविध कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। इसी श्रृंखला में डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर पंचशील उत्सव मंडल त्रिशरण चौक की ओर से कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान पूर्व राज्य मंत्री सुलेखा कुंभारे और बरियम के nagpur जिलाध्यक्ष संदीप कांबले मौजूद थे, जिस दौरान उन्होंने अपना मनोगत व्यक्त किया।
आज संविधान दिन के उपलक्ष्य में पूरी दुनिया बाबा साहब ने जो भारत को संविधान दिया है उसको नमन कर रही है, क्योंकि ये जो संविधान है इसका दुनिया में कहीं तोड़ नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि ये बाबा साहब की बहुत बड़ी then इस देश को, इस संविधान के आधार पर ये देश बहुत आगे बढ़ेगा।
महाकारुणिक तथागत गौतम बुद्ध तसेच भारतीय राज्यघटनेचे शिल्पकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांनी आज जो संविधान दिवस आहे त्या दिवसावर खूप असा चांगला प्रतिसाद नागरिकांद्वारे इथे कुंजीलाल पेठ येथे दिला जातो आहे.
बता दें कि भारतीय संविधान दिवस के अवसर पर शुक्रवार को नगर में सरकारी अर्ध सरकारी कार्यालयों में डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर की फोटो प्रतिमा पर माल्यार्पण कर विनम्र अभिवादन किया गया। इसी के साथ संविधान की प्रस्तावना का सामूहिक वाचन भी किया गया। अन्य संगठनों की ओर से भी संविधान चौक और अन्य स्थानों पर स्थित अंबेडकर प्रतिमा पर माल्यार्पण कर संविधान की प्रस्तावना का सामूहिक वाचन किया गया। कैमरा पर्सन माइकल के साथ दिशा हटवा, BCN news, Nagpur.